आपके पास motorola edge 30 series का कोई भी फ़ोन है तो यहाँ पे आप नोटिफिकेशन ringtone या साउंड चेंज कैसे कर सकते हैं। तो इसके लिए आप सेटिंग पे जाएंगे, इस टाइप से ऑप्शन आएगा, स्क्रॉल कर लेंगे, साउंड एंड वाइब्रेशन के ऑप्शन पे क्लिक कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे आपको स्क्रॉल कर लेना है, notification sound के ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। यहाँ पे आपको सिस्टम की तरफ से जो साउंड दिए गए हैं उनमें से कोई सेट करना है तो बस आप उसे सेलेक्ट करके ओके कर लेंगे तो वो साउंड आपका सेट हो जाएगा। लेकिन अगर आपको साइलेंट करना है पर्टिकुलरली नोटिफिकेशन को तो आप यहाँ पे नन करके भी ओके कर लेंगे तो साइलेंट हो जाएगा। एक ऑप्शन आता है ऐड नोटिफिकेशन का, आप प्लस पे जाएंगे तो यहाँ पे ना आप डाउनलोड में से ऐसे करके अपना जो सॉन्ग डाउनलोड कर रखा है वो क्लिक कर लेंगे तो वो यहाँ पे ऐड ऑन हो जाएगा आपके रिंगटोन्स में। तो यहाँ पे बस आप उसे सेलेक्ट करके ओके कर लेंगे तो ringtone आपका सेट हो गया है। तो ये थोड़ा सा लंबा सॉन्ग है, मैंने जस्ट एग्जांपल के लिए बताया था। तो यहाँ पे सिस्टम में से ही मैं कोई एक सेलेक्ट कर लूँगी और ओके कर लूँगी। तो यहाँ से देख सकते हैं notification sound change हो गया है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे वाइब्रेशन एंड हैप्टिक्स पे जाएंगे ना तो नोटिफिकेशन का वाइब्रेशन आप ऑफ कर सकते हैं, ऑन कर सकते हैं। और इसके बाद एक चीज़ और आ जाती है नोटिफिकेशन का वॉल्यूम। किसी को बहुत ज़्यादा कम साउंड पसंद है नोटिफिकेशन का तो वो कम कर सकते हैं। तो यहाँ से आप वॉल्यूम पे ना खुद से कस्टमाइज़ कर सकते हैं कि ringtone का वॉल्यूम कितना रहेगा और कॉल का वॉल्यूम और नोटिफिकेशन का। तो नोटिफिकेशन का अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर लेंगे और बैक कर लेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।